अच्छे आते आते बहुत अच्छे दिन आ रहे हैं, अब देश में ही आ रहे हैं और प्रदेश में भी जून में अच्छे दिन आने वाले हैं।
कि अच्छे दिन कहाँ से लाने वाले। 2014 से 2024 हो गई है, 10 साल में तो अच्छे दिन आए नहीं।
नमस्कार, बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा और आप देख रहे हैं JKLH prime time. Himachal Pradesh में बीजेपी और कांग्रेस में अच्छे दिनों को लेकर एक तरह से तकरार है। बीजेपी और कांग्रेस में जबानी वार एक तरह से तेज है अच्छे दिनों को लेकर, क्योंकि बीजेपी विधायक बलवीर वर्मा ने कहा है कि अच्छे दिन आने वाले हैं। इस पर कांग्रेस संगठन महासचिव रजनीश किमटा ने हमला बोला और उन्होंने कहा कि 10 सालों में तो अच्छे दिन आए नहीं, अब कहां से अच्छे दिन आने वाले हैं। बलवीर वर्मा ने कहा था कि अच्छे दिन इस वजह से आने वाले हैं क्योंकि केंद्र में भी बीजेपी की सरकार फिर से बनेगी और राज्य में भी अब बीजेपी की सरकार बनेगी आने वाले दिनों में। इस वजह से Himachal Pradesh के लोगों के लिए और हिमाचल के लिए अच्छे दिन आने वाले हैं। लेकिन कांग्रेस ने उन्हें आड़े हाथों लिया है इस बयान पर बलवीर वर्मा को। उन्होंने कहा है कि आखिर अच्छे दिन अभी तक तो नहीं आए, आखिर बीजेपी किन अच्छे दिनों की बात कर रही है। आज इसी को हम JKLH Prime Time में समझने की कोशिश करेंगे।
अच्छे आते आते बहुत अच्छे दिन आ रहे हैं, अब देश में ही आ रहे हैं और प्रदेश में भी जून में अच्छे दिन आने वाले हैं।
कि अच्छे दिन कहाँ से लाने वाले। 2014 से 2024 हो गई है, 10 साल में तो अच्छे दिन आए नहीं।
तो चलिए इसी अच्छे दिनों पर जो बयानबाजी हो रही है इसी पर अब चर्चा करेंगे। बहुत खास मेहमान मेरे साथ जुड़ रहे हैं, बहुत जल्दी अपने मेहमानों का आपसे इंट्रोडक्शन भी करा देता हूं। मेरे साथ प्रोफेसर रमेश चौहान जी हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, Himachal Pradesh की सियासत पर अच्छी नज़र रखते हैं, वो हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ रहे हैं। करण नंदा जी बीजेपी मीडिया इंचार्ज है Himachal Pradesh के, वो भी हमारे साथ इस चर्चा में जुड़े हुए हैं। कुशल जैती जी कांग्रेस से स्पोक्स पर्सन हैं, वो भी हमारे साथ इस चर्चा में जुड़े हुए हैं। और हमारे साथ चमन राकेश अस्ता आम आदमी पार्टी हिमाचल के लीडर हैं, वो भी हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ेंगे। सभी मेहमानों का बहुत स्वागत है JKLH Prime Time में। मैं सबसे पहले कुशल जी, आपसे ही शुरुआत करना चाहूंगा, क्योंकि बीजेपी कह रही कि अच्छे दिन आने वाले हैं Himachal Pradesh में और ये हिमाचल के लोगों के लिए, और उन्होंने कहा कि राज्य में भी अब बीजेपी की सरकार होगी और इसके अलावा केंद्र में भी आने वाले दिनों में तीसरा टर्म जो है वो बीजेपी का ही होगा और इस तरह से अच्छे दिन हिमाचल में आने वाले हैं।
ऐसे है कि जैसे कि भारतीय जनता पार्टी के एक विधायक ने कहा कि अच्छे दिन आने वाले हैं, और मुझे लगता है कि भाई 2014 में जब ये नारा लगा था उसके बाद राष्ट्रीय भारतीय जनता पार्टी भी इस नारे से पीछे हटती है, छूटती है।
जी। हम्म।
अब वो भी ये लोग नहीं बोलते कि अच्छे दिन आएंगे। मैं समझता हूँ कि सार्वजनिक जीवन में भी इंसान कभी झूठ बोलता है और वो झूठ के बाद एक्सपोज हो जाता है कि नहीं यार ये झूठ मेरा पकड़ा गया, तो उसके बाद उसको भी शर्म आती है कि यार मैं ऐसा झूठ दोबारा मत बोलूं। पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को पता नहीं कौन सा डॉक्टर जी बिंदल ने इंजेक्शन लगाया कि वो झूठ इतना बोल रहे हैं कि लोग, लोगों को क्या ये मूर्ख समझते हैं।
हम्म।
अब बताओ अच्छे दिन कहाँ से आएंगे? चार सौ रुपए का सिलेंडर एक हजार रुपये हो गया आज दो हजार चौदह से दो हजार चौबीस तक, ये अच्छे दिन है। पेट्रोल चालीस रुपए से सौ रुपए पहुंच गया, ये अच्छे दिन है। दूध पैंतीस रुपए से सत्तर रुपए पहुंच गया, अच्छे दिन है। ये अच्छे दिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के लिए तो हो सकते हैं, वो ठीक बोल रहे हैं। मैं उनकी बात से कुछ तो सहमत करता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी की जो नेता कार्यकर्ता है, कार्यकर्ता भी नहीं, कुछ नेता, चंद नेता जो सिर्फ ठग ठेकेदार या दलाली का काम करते हैं, उनके लिए तो अच्छे दिन बहुत बढ़िया है भारतीय जनता पार्टी में।
हम्म।
लेकिन आम लोगों के लिए अच्छे दिन, आप खुद बताइए कि आज आदमी का जीवन बसर करना मुश्किल हो चुका है।
हम्म।
अस्सी करोड़ लोगों को मोदी की सरकार मुफ्त में राशन दे रही है। बताओ अगर अच्छे दिन आए होते तो अस्सी करोड़ के आज पचास करोड़ होते, चालीस करोड़ होते, लेकिन अस्सी करोड़ के अस्सी करोड़ है दो हजार चौदह से लेके दो हजार चौबीस तक।
हम्म।
और मुझे लगता है अगर ऐसे अच्छे दिन का नारा इन्होंने दिया तो आने वाले समय अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में आई तो अस्सी करोड़ से नब्बे करोड़ लोग बढ़ जाएंगे जो पांच किलो राशन
हम्म। कुशल जी, सिर्फ सिर्फ अच्छे दिन नहीं कहा है। आ, कुशल जी, बलवीर जी ने सिर्फ अच्छे दिन नहीं कहा, उन्होंने कहा कि बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं।
जी तो बहुत अच्छे, मैं कह रहा हूँ बहुत अच्छे दिन आए,
अच्छे दिन चल रहे हैं लेकिन बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं।
बहुत अच्छे दिन आएंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जो नेता अपने, मैंने बताया ना, ठग ठेकेदार जितने लोग हैं जो दलाली करते हैं, उनके बहुत अच्छे दिन आएंगे।
हम्म।
आम कार्यकर्ता का भारतीय जनता पार्टी में भी कोई आज पहचान नहीं है, कोई पूछ नहीं है उनकी। जैसे छह कांग्रेस के विधायक उठा के वहां भारतीय जनता पार्टी में लेके चुनाव लड़ रहे हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के पुराने कार्यकर्ता आज वो खून के आंसू बहा रहे हैं कि हम कहाँ जाए। तो इस करके दिन तो इन्हीं के अच्छे आ रहे हैं, कुछ नेताओं के अच्छे दिन आ रहे हैं, कुछ मतलब दलालों के अच्छे दिन आ रहे हैं, बाकी तो किसी आम जनजीवन में बताइए मुझे, आप भारतीय जनता पार्टी का कोई एक नेता बताए, मैं बहस करने के लिए तैयार हूं।
हम्म। हम्म।
एक ऐसी अपना कार्य बताइए जिससे कि हम कह सके छाती तान के कि हमने ये किया भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, और ये जीवन बहुत अच्छा हो।
चलिए ठीक है, मैं करण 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 नंदा जी से ही पूछ लेता हूं। बीजेपी जिन अच्छे दिनों की बात कर रही है और आप उस पर सवाल उठा रही है कांग्रेस। करण नंदा जी, देखिए बीजेपी ने कहा कि बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं, बीजेपी के एक लीडर का यह बयान था, लेकिन अब कांग्रेस इसे मानने के लिए तैयार नहीं। कांग्रेस कह रही कि 2014 से 2024 तक तो अच्छे दिन नहीं आए, आखिर ये अच्छे दिन हैं कहां? इस पर कुशल जी ने भी सवाल उठाया है।
देखिए, पहले तो कुशल जी ने जिस प्रकार बोला कि इंजेक्शन इंजेक्शन तो मेरे ख्याल से इनको भारतीय जनता पार्टी का लग चुका है।
जी।
इनको लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने प्रगति नहीं करी, पर भारतीय जनता पार्टी का मैं इनको मेमोरी इंजेक्शन देना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी ने हिम केयर और आयुष्मान भारत योजना शुरू करी, जिसके अंदर जो है Himachal Pradesh में 20 लाख लोगों को फायदा हुआ।
हम्म।
उसके अंदर जो है तकरीबन जो है हमारा पांच करोड़ रुपए का फायदा जो है जनता को हुआ। आज इनकी सरकार ने उसे आयुष्मान भारत और हिम केयर के 300 करोड़ रुपए रोके। तो अच्छे दिन को रोकने वाली सरकार तो यही है, यही जो है सरकार जो है बाधा डालती है।
हम्म।
ये सरकार बोल रही है, ये बोल रही है 80 करोड़ लोगों को हम राशन मुफ्त दे रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी का कटिबद्ध ये इरादा है कि देखिए 25 करोड़ लोगों को आपने गरीबी रेखा से बाहर उठाया। जब 25 करोड़ लोग जो है वो बीपीएल से बाहर आए और उसके बाद वो मिडिल क्लास बनने जा रहे हैं, तो इनको ईर्ष्या हो रही है कि वो सस्टेन ना करे वहां पर, उनको 80 करोड़ हम राशन फ्री देंगे और उनको हम मिडिल क्लास में ही रखेंगे कि वो वापस जो है बीपीएल में ना जाए। आयुष्मान का दायरा जो है हमारे मैनिफेस्टो में बढ़ाया गया। 70 साल के वरिष्ठ आदमी को जो है अब आयुष्मान भारत का लाभ होगा। बच्चे बाहर होते हैं अब्रॉड में, पीछे कोई देखने वाला नहीं होता है, उनको जब 5 लाख रुपए का कवर मिलेगा क्या वो खुश नहीं होंगे?
हम्म।
अच्छे दिन वो होते हैं। इनका नारा तो एक ही है, इंडिया is Indira is Indira is India.
हम्म। हम्म।
इन तो अभी उस टाइम के आप नारे याद करिए, गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ के नारे, हम एक साल में गरीबी बनेंगे।
कौशल जी, आप जवाब देखिए दे सकते हैं। आपने कहा था कि आप सवाल पूछेंगे। करण करण नंदा जी, आप सवाल पूछ सकते हैं उनसे, आप सवाल पूछिए।
तो उसके बाद
मैं करण नंदा जी से एक बात पूछना चाहता हूँ। अभी इन्होंने जैसे कहा कि 300 करोड़ रुपए इन्होंने आयुष्मान इसमें हिम केयर में, ये विरासत में मिला जयराम ठाकुर जी की सरकार में।
हाँ, आप सवाल पूछिए, बाकी मैं आपको बता रहा हूं कि गरीबी हटाओ का नारा।
जयराम ठाकुर जी ने इतना कर्जा चढ़ाया कि उसको, अब सुनिए सुनिए मेरी बात, आपने अभी कहा कि 25 करोड़ को गरीबी रेखा से ऊपर लेके आया, इसका मतलब कि 2014 में
अरे आपने रोके, अभी रोके, विरासत में केवल 70 करोड़ थे, आंकड़े पढ़ के आइए आंकड़े।
हम्म।
25 करोड़ को हम दावा करते कि हमने बीपीएल से निकाला।
125 करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे थे। क्या 5 करोड़ लोग ही सिर्फ गरीबी रेखा से ऊपर थे?
क्या आपने कभी दावा किया?
आपकी खुद की, आप खुद कह रहे हो।
आपने तो भाई साहब गरीबी हटाओ का नारा दिया और गरीब ही हटाने पे आ गए।
आपने गरीब गरीबी हटाई मनमोहन सिंह के टाइम में 30 करोड़ गरीबी रेखा से ऊपर आए, और आपने जो ये कहा कि हम नीचे लेके जाएंगे, आपने कहा कि हम, आप मैं मीडियोकर आदमी जो आज जो आज ईमानदारी की रोटी खा रहा है वो आने वाले 5 सालों में गरीबी रेखा से नीचे आएंगे।
यू है, आपने बोला हम गरीबी हटाएंगे एंड we will murder the गरीब। जिस प्रधानमंत्री ने हिंदुस्तान में इमरजेंसी लगा दी, उस पार्टी का क्या क्राइटेरिया रहेगा? कोई क्राइटेरिया नहीं है। वादे तुम करते हो, अपना मैनिफेस्टो पढ़िए, अपना मैनिफेस्टो।
मैंने जो आपको कहा कि 80 करोड़ लोग जो आज जो आज मुफ्त में राशन दे रहे हैं वो 90 करोड़ की संख्या जाएंगे अगर आपकी ऐसी नीतियां रही।
युवाओं को 1 लाख नौकरी देंगे, 12 लाख नौकरियां जो है पर मंथ जो है केंद्र सरकार Himachal Pradesh में क्या देश में दे रही है मिलकर।
अगर ऐसी नीतियां रही तो आज इस देश के अंदर सिर्फ दो कैटेगरी रह जाएगी, या बहुत ऊंचे लोग रह जाएंगे या गरीबी रेखा से नीचे लोग रह जाएंगे।
आप जब से आए तब से विकास को जो है रोक लग गई है, विकास को पंख लग ही नहीं पा रहे हैं। Himachal Pradesh के लिए केंद्र सरकार ने 1 लाख करोड़ रुपए भेजे केंद्र से, और उसके उसमें साठ हजार करोड़ जो है उसमें अंदर जो है नेशनल हाईवे बनने हैं, चालीस चालीस हजार करोड़ की आपकी रख रखाव है।
तो बीच का कैटेगरी वो खत्म हो रहा है। यहाँ भी ठग ठेकेदार और दलाल भारतीय जनता पार्टी के वो ही ऐश करेंगे, उनके लिए अच्छे दिन है। आम जीवन के लिए, आम आदमी के लिए एक हजार रुपए का सिलेंडर अच्छे दिन है। आप बताइए करण नंदा जी, एक हजार का सिलेंडर अच्छे दिन है? पैंतीस रुपए का दूध, सत्तर रुपए दूध, दूध तो गरीब आदमी को भी चाहिए।
तो उसमें समझ नहीं आता कि आपको क्या चाहिए। केंद्र से चाहिए सब कुछ, पर धन्यवाद thank you करना तो आपको आता नहीं है।
गरीब आदमी ने भी दूध पीना है, गरीब आदमी के भी बच्चे हैं, गरीब आदमी को भी तेल चाहिए, गरीब आदमी को आटा चाहिए, गरीब आदमी को दाल चाहिए, गरीब आदमी को आज दाल रोटी की मुश्किल हो चुकी है आम आदमी के लिए।
तो देखिए, आटा, आटे की बात कर लेते हैं।
आप कह रहे हैं कि मैं कह रहा हूं, मैं
करण नंदा
भारत
चैलेंज करता हूँ,
जी
आटा किसने शुरू
पांच
देखिए महंगाई
किया?
साल के
भारत
पर भी सवाल
बाद,
आटा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने
उठा रहे हैं कौशल जी, महंगाई पर भी
पांच साल के बाद
शुरू किया।
सवाल उठा रहे हैं।
अच्छे दिन किसको कहते हैं मुझे बताइए? ये अच्छे दिन है?
देखिए, अगर एक व्यक्ति बोलेगा तो बेहतर होगा।
आप कह रहे हैं कि 80 करोड़ 25 करोड़ को लोग गरीबी रेखा से ऊपर उठाया, 80 करोड़ और 25 करोड़ पर लगा लिए, क्या पूरा
अगर वो महंगाई पे सवाल उठा रहे हैं तो मैं बता रहा हूं इनको, भारत आटा जो
ठीक है
देश गरीबी रेखा से
है वो
कौशल जी अब सुन लीजिए।
नीचे जी रहा था?
कौशल जी देखिए करण करण नंदा जी जवाब दे रहे हैं, करण नंदा जी जवाब दे रहे हैं।
हिंदुस्तान का सबसे सस्ता और पौष्टिक आटा है।
आपने कई सवाल किए हैं, सारे सवालों के जवाब दे रहे हैं जी।
इनके पास कोई सवाल का जवाब ही नहीं है।
देखिए, बात रहेगी महंगाई की। जब अंतरराष्ट्रीय बैरल की कीमत आज बानवे डॉलर है, 92 डॉलर्स, और तेल वहीं
हम्म
तभी सौ रुपए लीटर दूध, तभी सौ रुपए लीटर तेल मिल रहा है, तभी सौ रुपए लीटर तेल मिल रहा है, तभी सौ रुपए लीटर डीजल मिल रहा है।
का वहीं खड़ा है। अगर आप सारे सात देशों के तुलना करें तो तेल की कीमत हिंदुस्तान में सबसे कम है। इनको तुलना करवा के दिखाइए कि पाकिस्तान, श्रीलंका, अमेरिका में तेल के दाम क्या है, तब पता लगेगा कि आप गौरवशाली हिंदुस्तान में रह रहे हैं।
पाकिस्तान श्रीलंका से गरीब आदमी ने क्या लेना है बताइए आप मुझे। आप हिंदुस्तान की बात करिए, पाकिस्तान श्रीलंका से हमारा क्या मतलब है?
उसके उपरांत जब एक गैस की बात कर रहे हैं, गैस का सिलेंडर सस्ता अभी हमने किया है और अब तो उज्ज्वला।
एक आम आदमी और गरीब आदमी की बात करिए।
जो है वो एक राष्ट्रवाद, मोदी का नेतृत्व और मोदी की एक छवि जिसको आप कह सकते हैं, उसके आधार पर वो जो है एक बड़ी कामयाबी के साथ 303 सीटों के साथ जो है भाजपा अपने एक दोबारा से दूसरी बार सत्ता पे आती है अपने बलबूते पे।
हम्म जी।
24 के जब हम चुनाव की बात करते हैं उसे Himachal Pradesh में अछूता नहीं है। मैं इस बात को कहने में बिल्कुल भी गुरेज नहीं करूंगा कि 14 और 19 की भाजपा की जो हिमाचल की जो जीत थी वो उम्मीदों से कहीं अधिक, और उम्मीदों से अधिक मैं इसलिए कह रहा हूं कि 19 के चुनाव के अगर आप मार्जिन को देखेंगे चारों सीटों पे, तो आज तक हिमाचल में तो ऐतिहासिक रहा है, इतनी ज्यादा अंतर से कोई भी पार्टी अपने उम्मीदवार को जिता नहीं पाई। परंतु वो चुनाव एक अलग परिस्थिति, एक अलग तरह के माहौल में लड़ा गया चुनाव था, जब बालाकोट और दूसरी तरह से जिस तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा और राष्ट्र की एकता और अखंडता के लिए खतरा, हिंदुत्व का एक पुट, ये सारी चीजों को लेकर जो है लोगों को यह भावुकता के आधार पर जो है एक अपील की गई और लोग भी उसमें एक किस्म से एक तरफा अधिकतर मतदान की तरफ गए।
हम्म
कुछ राज्य आप कहेंगे साउथ के या कुछ एक्सेप्शनली बहुत सारे कम राज्यों में जो है गैर कांग्रेसी जो है दल उनको आ, सीटें मिली। हालांकि मतदान प्रतिशत बीजेपी का 38% रहा है, बाकी के 58% मत इधर उधर छिटक गए। 24 का चुनाव जो है अबू जी एक दूसरी तरह का चुनाव नजर आ रहा है।
जी।
ये लोग एक दूसरे के ऊपर छींटाकशी करते रहेंगे, महंगाई है, बेरोजगारी है।
हम्म
और मैं आपको एक और बात बताऊं, 24 के चुनाव में माननीय मोदी जी की छवि में उतनी चमक नजर नहीं आ रही है जो 14 और 19 में थी।
जी।
इस बार लोग जो है मोदी की गारंटी अपनी जगह है, लेकिन वो ये भी देखेंगे कि, कि हमारे क्षेत्र से जीत के जाने वाला जो हमारा जो प्रत्याशी होगा, जो उम्मीदवार होगा, वो कौन है, वो किस तरह का होगा। मैं थोड़ा सा आपको हिमाचल के संदर्भ में कहना चाहूंगा, जहां हिमाचल में दो पिछले चुनाव में चार शून्य से जो है भाजपा बहुत बड़ी लीड के साथ जीत हासिल करने में कामयाब रही। मुझे लगता है हालांकि कांग्रेस ने अभी दो जगह अपने प्रत्याशी घोषित ही नहीं किए हैं, लेकिन मंडी और शिमला में चुनावी समर में कांग्रेस भाजपा के साथ अच्छी टक्कर में दिख रही है।
जी। जी बिल्कुल, यानी इस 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 बार इस बार तस्वीर बदली हो हो सकती है और शायद यही वजह है जो जबानी जंग इतनी ज्यादा तेज है और जबानी जंग लगातार एक तरह से बीजेपी और कांग्रेस के खेमों में चल रही है।
जी हाँ।
मेरे साथ एक और खास मेहमान चमन राकेश अस्ता जी, जो लीडर है आम आदमी पार्टी के, वो भी मेरे साथ जुड़ चुके हैं। अस्ता जी, आपका भी बहुत स्वागत है। राकेश अस्ता जी, आप किस तरह से इस बयानबाजी को देख रहे हैं? बीजेपी और कांग्रेस के बीच में अच्छे दिनों की बयानबाजी हो रही है। बीजेपी कह रही है कि बहुत अच्छे दिन अब आने वाले, अच्छे दिन तो चल ही रहे हैं, अभी इससे भी अच्छे दिन आने वाले हैं, लेकिन कांग्रेस कह रही है कि अच्छे दिन हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं, दस सालों में तो अच्छे दिन नहीं दिखे हैं। किस तरह से आम आदमी पार्टी इसे देखती है इस बयानबाजी को?
देखिए सर, सबसे पहले तो धन्यवाद आपका। आ, अगर आप पूरे उसमें आप जो भी इलेक्शन से लेकर के डेमोक्रेटिक प्रोसेस से लेकर के गवर्नेंस से लेकर के सारा अगर आप देखेंगे और कॉमन आदमी को इसमें बीच में रखेंगे तो आम इंसान के लिए बहुत ज्यादा कोई बहुत ज्यादा चेंजेस कभी भी नहीं आए हैं इन सरकारों के रहते हुए, चाहे वो कांग्रेस की सरकारें आई हो पांच हर पांच साल बाद, चाहे भाजपा की सरकारें आई हो।
जी। हम्म
आम आदमी के जीवन को जो एक सरल होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, एक ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस होनी चाहिए और गवर्नमेंट का जो सबसे ज्यादा फोकस होना चाहिए वो ऐसी चीजों पे होनी चाहिए जिसमें आम आदमी को सबसे ज्यादा तकलीफ है।
हम्म।
और कोई अच्छे दिन नहीं आते इनके, केवल और केवल नेताओं के और कुछ आप समझ सकते हैं ब्यूरोक्रेसी में, टॉप ब्यूरोक्रेसी में जो है उन लोगों के, और जो मंडली रहती है, कांग्रेस है, भाजपा है, चाहे मैं ये नहीं अभी कह रहा हूं कि भाई दूसरी पार्टियों में भी बाकी भी जो लोग हैं, तो अभी डेमोक्रेसी में सबसे ज्यादा जो है वही लोग एक तरह से मलाई जो है जिसको आप बोल सकते हैं, उन्हीं सुविधाओं का सरकारी, जिसका सरकारी एक जो है सरकारी तंत्र का पूरे का पूरा पार्टी तंत्र उस पर हावी हो जाता है।
जी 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 हम्म
तो कॉमन आदमी के लिए मैं तो पूछना चाहता हूं कि पिछले दस वर्ष से आप देख लीजिए जो हमारे यहाँ के सांसद है, क्या उन्होंने कुछ किया?
हम्म।
नहीं किया।
यानी आम आदमी पार्टी को आम आदमी पार्टी को किसी के भी कांग्रेस या बीजेपी दोनों सरकारों में अच्छे दिन नहीं दिखे, अच्छे दिन मिले ही नहीं आम आदमी पार्टी को।
नहीं, हमें हमें बिल्कुल भी, हम लोग बार बार यही कह रहे हैं कि हिमाचल में, और हैरानी की बात यह है कि जो यहाँ का बुद्धिजीवी वर्ग है वो भी अभी इस चीज पे आवाज कभी नहीं उठाता है कि क्या हमारे नंबर ऑफ स्कूल्स बढ़े हैं, क्या हमारे नंबर ऑफ हॉस्पिटल्स में उसमें बेड्स बढ़े हैं, क्या हमारी वो जो लाइनें ओपीडीज के लिए लंबी होती जा रही है, क्या वो कभी छोटी होंगी, क्या जो बिजली के दरें, अभी आपने सुना होगा कुछ उनको सेगमेंट को, कुछ ऐसी कैटेगरी को छह रुपए, हम बिजली को 18% पानी हमारे पास है, सबसे ज्यादा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर यहां से जाती है, उसके बावजूद अपने स्टेट के लोगों को ये छह रुपए बिजली बेचते हैं।
हम्म। हम्म।
और आपके पास फिर आप अस्पताल के लिए यहाँ हमारे पास पीजीआई के अलावा कोई बहुत बड़ा अस्पताल नहीं है, किसी को भी जाना है तो यहाँ से रेफरल एक हॉस्पिटल है बस, जो सबसे बड़ा यहाँ पे आईजीएमसी है।
हम्म। बिल, बिल्कुल, यानी यानी जो जो बुनियादी मसले हैं वो भी एक तरह से हल नहीं हुए हैं और इसे अच्छा दिन कहा जा रहा है। चलिए ठीक है, बहुत छोटा सा हम अभी ब्रेक लेंगे, सभी मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बहुत छोटा सा ब्रेक लेंगे, फौरन हाजिर होते हैं।
अच्छे आते आते बहुत अच्छे दिन आ रहे हैं, अब देश में ही आ रहे हैं और प्रदेश में भी जून में अच्छे दिन आने वाले।
कि अच्छे दिन कहाँ से लाने वाले? 2014 से 2024 हो गई है, 10 साल में तो अच्छे दिन आए नहीं।
तो Himachal Pradesh में कांग्रेस और बीजेपी के दरमियान अच्छे दिनों की जो तकरार चल रही है, जो जबानी जंग चल रही है, आखिर इसके पीछे है क्या, इसी को आज हम JKLH Prime Time में समझने की कोशिश कर रहे हैं। ब्रेक पर जाने से पहले ही चार खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं। मैं करण नंदा जी आपके पास आना चाहूंगा। करण नंदा जी, जिस तरह से बीजेपी के लीडर कह रहे हैं कि अच्छे दिन चल रहे हैं और बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं, मतलब ये मानकर चला जाए, उनके बयान से तो ऐसा लग रहा है, और नेता प्रतिपक्ष भी कई बार इस तरह से बयान दे चुके हैं कि जब 4 जून को देश के नतीजे आएंगे उस दिन Himachal Pradesh में एक नहीं दो सरकारें बनेंगी, एक दिल्ली में बनेगी बीजेपी की सरकार और दूसरी हिमाचल में।
देखिए, ऐसा है कि राज्यसभा का चुनाव Himachal Pradesh में हुआ
हम्म।
और राज्यसभा के चुनावों में जो है आंकड़े स्पष्ट रूप से सामने निकल कर आए।
जी।
43 पे जो कांग्रेस पार्टी थी वो 34 पे पहुंच गई और 25 पे जो भारतीय जनता पार्टी थी वो 34 पे पहुंच गई।
हम्म।
उसके बाद टॉस हुआ और विजय भारतीय जनता पार्टी की हुई। अगर तो ये टेक्निकली आप पोल देखेंगे तो ये जो पोल हुआ है इसके हिसाब से जो मैंडेट है वो कांग्रेस पार्टी के हाथों से छिटक गया है।
हम्म।
जब 9 वोट जो है एक सिटिंग रूलिंग गवर्नमेंट 15 महीने में खो दे तो उसका कोई मैंडेट नहीं रहता है, वो सरकार जो है वो अल्पमत में आ जाती है।
हम्म।
और अगर उस दिन बजट के लिए जो वोटिंग थी और बजट पारित होना था, और ये जिस प्रकार से सरकार ने विधानसभा के अध्यक्ष के ऊपर एक प्रेशर बनाते हुए हमारे पंद्रह लोगों को बर्खास्त किया और वोटिंग राइट सीज कर दिए, तो उसमें जो है इन्होंने एक अपनी राजनीतिक मापदंड के हिसाब से सरकार को बचाने का प्रयास किया जिसमें वो सफल हुए, पर सरकार तो बजट के दिन ही गिर चुकी थी, अल्पमत में आ चुकी थी।
हम्म हम्म
उसके बाद इनको लगा कि ये खतरे में है और अगर बाई चांस Himachal Pradesh में नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाता है तो ये सरकार जो है अपना पूरा का पूरा मत जो है वो खो जाएगी।
हम्म।
उसके बाद इन्होंने जबरदस्ती गलत तरीके से जो है अपने कांग्रेस के विधायकों को अपनी ही पार्टी से निष्कासित करके आज जो उपचुनाव हो रहे हैं Himachal Pradesh में उसके लिए मजबूर किया।
कुशल जी देखिए, बीजेपी की तरफ से पूरी तैयारी है। करण करण नंदा जी भी यही कह रहे हैं कि सरकार तो एक तरह से गिर गई है, बस अब कुछ इंतजार और करना पड़ रहा है।
जहां पर ये लोग जो है,
ऐसे जिस जिस पाठशाला में पढ़ते हैं उसमें दो और दो पांच ही पढ़ाया जाता है।
हम्म
हमें समझ नहीं आता कि सरकार कहाँ से गिर रही है। और ये सुबह से शाम तक यही राग लाते हैं। इनके विपक्ष के नेता भी बोलते हैं कि चार जून को सरकार बनेगी। माननीय जयराम ठाकुर जी बताएं जरा कैसे सरकार इन, इनकी बनेगी। जो इन्होंने Himachal Pradesh में ऐसा काम किया, इतिहास में Himachal Pradesh में कभी ऐसा काम नहीं हुआ जिस तरीके से इन्होंने हमारे
हम्म नहीं, इन्होंने देखिए, इन्होंने दावा राज्यसभा राज्यसभा वाली सीट पर भी दावा किया था और वो जीत गए।
नहीं, राज्यसभा की सीट जीत गई
तो कुछ भी कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी मुमकिन हो सकता है।
नहीं, ये मैं कह रहा हूँ कर सकते हैं, लेकिन हिमाचल के लोग अब सतर्क हो चुके हैं।
कुशल जी जी
जो इन्होंने करना था कर दिया, अब कांग्रेस की बारी है।
जी
जो इन्होंने करना था कर दिया। अब भारतीय जनता पार्टी में देखो आए दिन बगावत हो रही है। जितनी जो चिंगारी इन्होंने कांग्रेस में लगाई है वो शोला बन के भारतीय जनता पार्टी के अंदर फूटेगी। आने वाले दिनों में आपके अंदर बताया जाएगा।
हम्म
आज जगह जगह भारतीय जनता पार्टी के विरोध के स्वर।
करण नंदा जी, करण नंदा जी देखिए हालात बीजेपी में भी अच्छे नहीं है, कुशल जी यही बता रहे हैं।
अब मैं बताता हूँ करण नंदा जी सुनिए, आपका संकल्प संकल्प पत्र अभी माननीय मोदी जी ने संकल्प पत्र दिल्ली से डाला।
मैं आस्था जी आ रहा हूं।
संकल्प पत्र में रोजगार और महंगाई का नाम ही नहीं है।
हम्म
जो जो इशू हिंदुस्तान के अंदर है दोनों का नाम ही नहीं है, रोजगार और महंगाई का।
हम्म
मोदी जी सैंतालीस तक तो सरकार चाहते हैं कि मैं सैंतालीस तक राज करूं, सैंतालीस तक की लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन चार साल में लेकिन चार साल में अग्निवीर को रिटायर कर
हम्म करण नंदा जी जवाब दे सकते हैं आप? करण नंदा जी, बीजेपी के मैनिफेस्टो पर कांग्रेस सवाल उठा रही है।
देखिए अच्छा नहीं लगा, हम तू तू हम तू तू मैं मैं करेंगे तो हम लड़ना नहीं चाहते। इनको बोलने दीजिए, आप मुझे उचित समय दीजिए, मैं इनको जवाब दूंगा।
नहीं, आप तो हिमाचल में भी लड़ रहे हैं। हिमाचल में कौन सा ऐसा दिन है जिस दिन आप नहीं लड़ रहे हैं?
देखिए पर्दे पे ऐसा है कि अगर बीच में दोनों की बातें क्लियर नहीं होएगी तो एक का विजन निकल के नहीं आ पाएगा।
ऐसे इनके पास कोई जवाब नहीं है, मैं बताता हूँ।
हम्म
ठीक है, आप सुनिए करण नंदा जी, Himachal Pradesh में जब कांग्रेस अपनी पंद्रह महीने की उपलब्धियां बताती है तो इनके नेता मोदी मोदी का नाम लेके आ जाते हैं। जब हम इनकी विफलताएं बताते हैं तब ये मोदी मोदी का नाम लेके आते हैं। भाई अपनी जो विफलताएं हैं उसके बारे में आप जवाब दीजिए। और कांग्रेस की जो उपलब्धियां पंद्रह महीने के अंदर कांग्रेस ने करी है, पंद्रह महीने की सरकार के अंदर कांग्रेस ने सबसे पहले इन्होंने दो प्रमुख सीमेंट कंपनियों में हड़ताल कराई, वहां से आर्थिक स्थिति Himachal Pradesh की खराब, बड़ी मुश्किल से वो सुधरी। उसके बाद जो Himachal Pradesh में एक प्राकृतिक आपदा आई, उसमें पूरे हिंदुस्तान के अंदर आप देखिए कि Himachal Pradesh से कहते हैं माननीय मोदी जी मेरा घर है Himachal Pradesh, मेरी कर्म भूमि Himachal Pradesh है।
हम्म
जेपी नड्डा जी राष्ट्रीय अध्यक्ष है Himachal Pradesh से, अनुराग ठाकुर जी कैबिनेट मंत्री के ऊपर है, लेकिन माननीय मोदी जी ने एक दौरा नहीं किया, एक आंख उठाकर Himachal Pradesh के अंदर नहीं देखा। इतिहास में पहली बार इतनी त्रासदी Himachal Pradesh ने झेली और लोगों के क्या पोजीशन थी, लोगों के खेत बह गए, उनके बह गए, उनके 400 लोग, 400 लोगों की मृत्यु होगी, आज तक उन्होंने देखा नहीं।
करण नंदा जी अब जवाब दीजिए जी। करण नंदा जी अब, अब जवाब दीजिए।
देखिए, जो जेठी जी बोल रहे हैं, जो जेठी जी बोल रहे हैं वो सत्य से परे है।
आप बताइए, भारतीय जनता पार्टी इतनी संवेदनहीन हो चुकी है, भारतीय जनता पार्टी के नेता।
अब इन्होंने आंख मूंदनी है तो मूंद लें।
हाँ, हम हम
देखिए, जो ये आपदा की बात कर रहे हैं, सात रेस कोर्स रोड पर रात को अमित शाह, जेपी नड्डा जी, अनुराग ठाकुर जी और होम मिनिस्टर अमित शाह जी की बैठक होती है। बैठक के बाद इमीडिएट जो है जगत प्रकाश नड्डा जी का मंडी का दौरा बनता है और जब वो जगत प्रकाश नड्डा जी मंडी आते हैं, अब आपको मैंने बोलने का समय दिया था जेठी जी, अब आप ही बोलते रहेंगे तो फिर ऐसे नहीं चलेगा।
जंगल में मोर नाचा किसने देखा? झूठ बोलते हैं।
सुनने का भी दम रखिए, जब एलिगेशन लगाते सुनने का दम रखिए। जब सत्रह सौ तीन सौ करोड़ तब आए, कुल मिला के ये राशि अठारह सौ करोड़ की।
ये बताओ, जेपी शाह जी ने मीटिंग करी, किसने देखा बताओ आप?
आप सुनते तो है नहीं, आप बोल लीजिए, आप बोलते रहिए, जनता सब जानती है। इन्होंने अपना एक पैकेज लाया कि हम एक पैकेज लाएंगे और हम केंद्र से डबल देंगे। आज तक उस पैकेज में क्या हुआ, तथ्य उठा के देखिए।
पैंतालीस सौ करोड़ का पैकेज दिया नंदा जी माननीय मुख्यमंत्री जी ने,
हर एक घर वाले को बेचारे को एक लाख रुपए ही मिला है, किसी को जो है तीन चार तीन लाख या सात लाख नहीं मिले है।
पैंतालीस सौ करोड़ रुपए, सात सात लाख रुपए
आज तक अपना
चलिए
दिए।
व्हाइट पेपर नहीं ला पाए है।
चलिए देखिए, अब, अब मेरे पास समय नहीं बचा है, लेकिन Himachal Pradesh में किसके अच्छे दिन आएंगे या किसके अच्छे दिन चल रहे हैं ये तो आने वाले दिनों में ही एक तरह से पता चलेगा। 4 जून को जब वोटर का फैसला आएगा उस दिन पता चलेगा कि अच्छे दिनों के दावे में किसके दावे में कितना दम है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए करण नंदा जी, कुशल जैती जी, चमन राकेश अस्ता जी और प्रोफेसर रमेश चौहान जी, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में जुड़ने के लिए। तो JKLH Prime Time में आज फिलहाल इतना ही। नमस्कार।
अच्छे आते आते बहुत अच्छे दिन आ रहे हैं, अब देश में ही आ रहे हैं और प्रदेश में भी जून में अच्छे दिन आने वाले।
ये अच्छे दिन कहाँ से लाने वाले? 2014 से 2024 हो गई है, 10 साल में तो अच्छे दिन आए नहीं।